नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। Rakhi Special Recipe लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे kalakand, वो भी घर के दूधों से। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बेहद ज़्यादा टेस्टी बनता है। बहुत ही कम समय में ये बन जाता है। तो आप हमारा वीडियो अंत तक देखते रहिए। दूध हमने लिया है डेढ़ लीटर, इसका हम छेना फाड़ेंगे। और यहाँ पर हमने दूध लिया है एक लीटर, ये हम बाद में यूज करेंगे। तो चलिए, ये देख सकते हैं कि बहुत सारे दूध को हमने गर्म कर दिया था पहले से ही, और देख सकते हैं कितना मलाई है इसमें और एकदम खाँटी दूध है। यहाँ पर हमने चीनी लिया है सौ ग्राम और इसको हम kalakand में यूज करेंगे। और यहाँ पर हमने पिस्ता बादाम लिया है, इसे काट लिया है और इलायची चार से पाँच हमने ले लिया है। और इसके बाद हम लेंगे, यहाँ पर हमने दो चम्मच विनेगर लिया है, इसमें दो चम्मच पानी ऐड करेंगे। और इसके बाद हम लेंगे, चलिए दूध को हमने गर्म करने के लिए रख दिया है और इसमें हम पानी डाल दिया हमने विनेगर में। इसको थोड़ा थोड़ा करके हम चारों तरफ डालेंगे, एक बार में नहीं डालना है सारा और एक जगह नहीं डालना है, चारों तरफ डालना है। तो जैसे दूध उबलने लगेगा ज़ोरों से तो ये छेना हमारा अपने आप ही फटने लगेगा। तो ये देखिए, अब हम क्या करते हैं, एक कढ़ाई में दूध को डाल देते हैं। दूध को हमें गाढ़ा करना है तो दूध हम पहले से ही रख देंगे और पहले से भी हमने दूध को उबाला हुआ था और फिर से हम इसे गर्म करेंगे। और यहाँ पर हमने फ्लेम को लो रखा है क्योंकि दूध जले भी नहीं और उबल कर ऊपर से गिरे भी नहीं, इसके लिए ये तो ये आप देख सकते हैं कि जैसे इसमें एक उबाल आया है कस के, तो इसमें हमने यहाँ पर हमने दूध को फ्लेम को जो है हाई रखा है और आप देख सकते हैं कि छेना फट चुका है। एक छन्नी रख दिया है, एक कपड़ा रख दिया है उस पर, कोई भी दुपट्टा या धोती का टुकड़ा भी आप रख सकते हैं। और इसमें हम क्या करेंगे कि छेना को छान लेंगे। छानने के बाद इसे हम नॉर्मल पानी में धो लेंगे दो से तीन बार कि इसका खट्टापन जो है विनेगर का वो निकल जाए। और इसका पानी भी आप फेंके नहीं, छेना फाड़ने में भी यूज कर सकते हैं और इसको आप अगर जिम करते हैं तो उसमें भी आप इसे पी सकते हैं, इसमें काफ़ी प्रोटीन होता है। तो ये देखिए छन्नी हमारा गिर चुका था, कपड़ा हमने ऊपर से डाला हुआ है, नहीं जाएगा नीचे। और ढेर सारा छेना है हमारा, तो आप देख सकते हैं बहुत ही सारा छेना हमारा निकल चुका है। अब इसमें हम क्या करेंगे कि पानी डालेंगे। पानी जो हमारे घर में नॉर्मल होता है वही पानी डालेंगे। पानी डालकर हम दो से तीन बार इसे अच्छे से धो लेंगे। इस तरह से छेना भी हमारा ठंडा हो जाएगा और इसमें का खट्टापन जो है विनेगर का वो भी निकल जाएगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर हमने धो लिया है दो से तीन बार और इसको हम कस के निचोड़ लेंगे। इसका पानी पानी इसमें हम नहीं रखेंगे, एकदम अच्छे से इसे गार लेना है। अगर आप इसे कहीं बांध कर लटका देंगे तो एक घंटे में भी इसका पानी निकल जाएगा। तो यहाँ पर हमें जल्दी से चाहिए तो इसलिए हम पानी निचोड़ कर निकाल लेंगे। ये देखिए एकदम आसान तरीका है इस तरह से निकालना। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है और बहुत ही कम खर्चे में हम बिना मिलावट का घर में बना सकते हैं kalakand. राखी का त्यौहार है तो मिठाई तो बनाना बनता है, तो kalakand हम बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से निचोड़ लिया पानी को। अब ये देखिए एक प्लेट हमने लिया है अब इसी में हम डाल देंगे। आप चाहें तो अगर आपको छेना नहीं फाड़ना है तो आप दूध रख लें और आप पनीर से भी इसे बना सकते हैं। जैसे मार्केट में पनीर मिले या आपको आसपास कहीं गाय का पनीर मिले तो उससे भी आप इसे बना सकते हैं। पनीर को आप मिक्सर के जार में डालकर पीस लें और इसके बाद हम आप बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमने छेना फाड़ लिया है, हमारे घर में दूध था। तो अब हम क्या करेंगे कि इस तरह से हाथों से इसे मसल लेंगे या इसे आप मिक्सर के जार में भी डालकर तोड़ सकते हैं। तो चलिए इसे हम हाथ से ही तोड़ लेते हैं। बहुत ही दानेदार और जूसी बनेगा हमारा कलाकंद, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आप कई दिनों तक इसे बनाकर फ्रिज में रख दें और आप इसे खा सकते हैं जब मन चाहे। तो ये देखिए हम इसे हाथ से ही मसल देंगे, अभी गर्मा गर्म है और ये फटाफट से मसलने में आसान होता है और इस तरह से टेस्टी भी बनता है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। इसी तरह से हमें आप सपोर्ट करते रहिए। तो ये देखिए साइड साइड में जो मलाई लगा हुआ है हमारा कढ़ाई में, उसे भी हम इसी समय निकालते रहेंगे, चलाते रहेंगे और दूध को हम ऐसे चलाएंगे कि जैसे हमारा दूध बिल्कुल जलना नहीं चाहिए, नहीं तो हमारा कलाकंद का टेस्ट जो है बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर हमने इलायची को कूट लिया था और उसे डाल दिया है। इलायची का फ्लेवर जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप डाल भी सकते हैं और नहीं भी डाल सकते हैं, केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। आप ये देख सकते हैं कि एकदम हमने दानेदार कर दिया इसे मसल कर। अब इस तरह से हम इसमें डाल देंगे। इस तरह से हमारा बहुत ही दानेदार और जूसी बनेगा कलाकंद और बेहद ज़्यादा टेस्टी। दोस्तों अगर आपने हमारा रसगुल्ला बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो चीनी यहाँ पर हमने डाल दिया है। आपको जितना मीठा चाहिए उतना आप इसमें चीनी डाल सकते हैं। अगर कम आपको पसंद है मीठा तो कम भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है, हमें मीठा ज़्यादा पसंद है और इस तरह से डालकर मिलाते रहेंगे, ये बेहद ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब इस समय में ये देख सकते हैं कि दूध हमारा पहले गाढ़ा हो चुका था और चीनी डालने के बाद ये पतला हो जाता है। चीनी जैसे गलता है तो पानी छोड़ता है। तो चलाते रहेंगे इसे हम। अभी फ्लेम को हमने हाई रखा है और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। करछी हमें घुमाते रहना है, हाथ को नहीं रोकना है, क्योंकि दूध हमारा जलना नहीं चाहिए इस समय में, क्योंकि हमने छेना को भी डाल दिया है और दूध हमारा काफ़ी थिक हो चुका है। इसे लगातार चलाना है। ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही दानेदार है ये, बेहद ज़्यादा ये टेस्टी भी बनता है और कम दूध में कम खर्चे में ढेर सारा हमारा कलाकंद बनकर रेडी हो जाएगा। राखी के त्यौहार है तो राखी बांधना है तो हमें मिठाई तो बनाना ही है अपने भाइयों के लिए। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एकदम थोड़ा थोड़ा पानी बचा है इसमें। तो अगर आपको ज़्यादा जूसी बनाना है तो इसी समय आप दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दीजिए। अगर कम जूसी बनाना है तो आप थोड़ा सा इसका पानी और सुखा लीजिए। तो यह देखिए हमें थोड़ा सा कम जूसी चाहिए तो इसका पानी हम सुखा लेंगे, बहुत लंबे समय तक हम रखेंगे मिठाई को। अब यहाँ पर हमने ट्रे में घी लगा दिया है और इसी में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे।
ट्रे में या थाली में, जो भी आपके पास है प्लेट में, उसमें भी इसे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि दोनों साइड से हम इस तरह से थोड़ा, बहुत पतला नहीं हमें इसे करना है, इसे थोड़ा मोटा ही हमें रखना है, तभी जैसे कलाकंद अच्छा लगे खाने में भी और देखने में भी। तो आप देख सकते हैं हमने मोटा ही रखा है और इस तरह से दोनों तरफ से हम अच्छे से करछी से दबा कर और इसको हम सेट कर लेंगे। आप चाहे तो एक कटोरी से भी इसे दबा सकते हैं, जो भी आपके पास है उससे भी आप इसे दबा सकते हैं कसकर। तो ये देखिए हमने इसे दबा दिया है। अब इसे हम चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देंगे कि अच्छे से सेट हो जाए। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, नहीं तो इसे आप ऐसे ही पंखा में छोड़ दें, ये बिल्कुल सेट हो जाता है। तो चलिए इसे पाँच से छः घंटे के लिए हमें छोड़ देना है। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो हमने पिस्ता बादाम काट कर रखा हुआ था ना, वो इसमें हम डाल देंगे। आप अपने पसंद का ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं ऊपर से। तो ये देखिए इस तरह से हम डालकर और फिर से इसे ऊपर से हम दबा देंगे कि अभी गर्मा गर्म है तो ये अच्छे से चिपक जाएगा और ठंडा होने के बाद बिल्कुल नहीं चिपकेगा। एकदम इस तरह से देखिए हम इसी करछी से इसे दबा देंगे हल्के हाथों से और ये देखिए अच्छे से ये सेट हो जाएगा। अभी गर्मा गर्म है तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा, निकलेगा नहीं काटने के समय और ऐसे भी नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर देखिए हमने लगा दिया है और ये देखिए एकदम ड्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं सूख चुका है पाँच छः घंटे के बाद। अब हम चाकू से लेंगे अपने हिसाब से, आपको जैसे भी काटना है, छोटे शेप में, बड़े शेप में, लंबे में, आपको जैसा काटना है वैसे आप इसे काट सकते हैं। बेहद ज़्यादा ये टेस्टी लगता है और एकदम शुद्ध गाय का दूध का ये बना हुआ है। आप डायरी दूध से भी इसे बना सकते हैं और ये देखिए भैंस का भी दूध से आप बना सकते हैं। भैंस का दूध का थोड़ा वाइट होता है देखने में, ये गाय का दूध है तो इसीलिए थोड़ा पीला दिख रहा है। तो आपको अगर वाइट चाहिए तो आप भैंस का दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। और ये देखिए इस तरह से हम काट कर निकाल लेंगे। बेहद ज़्यादा टेस्टी ये बनता है। देखते ही मेरे मुंह में पानी आ गया है, कितना ये टेस्टी बना है। आप भी अपने घर में ये रेसिपी ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि हमें आपकी रेसिपी कैसी बनी। और ये देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो हमारे रेसिपी को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो ये देखिए इस तरह से आप भी अपने घर में कलाकंद ज़रूर बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा। बेहद ज़्यादा ये टेस्टी बनता है और बहुत ही कम खर्चे में बन जाता है। राखी के त्यौहार में काफ़ी मिलावटी वाली मिठाई हमें मिल जाता है और ये देखिए जब हम घर में बनाते हैं तो काफ़ी शुद्ध मिलता है हमारा घर के दूध से। थोड़ी सी मेहनत और ढेर सारी मिठाई। तो आप देख सकते हैं मेहनत रंग लाया है और मिठास भी लाया है। तो आप भी इस तरह से बनाइए।